शेल कंपनियों पर लगाम लगाने के लिए सरकार ने कड़े कदम उठाने का फैसला किया है। कंपनियों के लिए अपनी सभी जानकारियों की e-filing अनिवार्य कर दी गई है। अब इन्हें अपने रजिस्टर्ड ऑफिस और डायरेक्टरों की जानकारी भी ऑनलाइन देनी पड़ेगी।
आज से कंपनी के अंदर जो कंपनियाँ India के अंदर हैं उनको एक नया KYC आरओसी के वेबसाइट पे फाइल करना है, जिसका पर्पज़ ये है कि उसकी लोकेशन, उसके डायरेक्टर्स और ऑफिस का जो कंप्लीट एड्रेस है वो आरओसी के पास, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी के पास होना चाहिए। इस प्रोसेस को शुरू करने के लिए जो टाइम है वो आज से शुरू होता है, साठ दिन का टाइम है और साठ दिन में अगर वो फॉर्म नहीं फाइल होता तो उसकी जो पेनल्टी है वो टेन थाउजेंड रुपीज़ की पेनल्टी है।
कंपनी के ऑडिटर्स और मैनेजमेंट के प्रमुख अधिकारियों की डिटेल के साथ पहली बार रजिस्टर्ड ऑफिस की फोटो जमा करने को कहा गया है। उन्हें इस ऑफिस का लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड भी बताना होगा। देश में 12 लाख से ज्यादा रजिस्टर्ड कंपनियां हैं। शेल कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई में कई ऐसे मामलों का पता चला है जिसमें कई कंपनियां एक ही पते को अपना रजिस्टर्ड ऑफिस बता रही थीं। असल में उन कंपनियों में कोई काम नहीं होता था। अब e-filing के जरिए सारी जानकारियों के मिलने से कंपनियों के कामकाज पर नजर रखी जा सकेगी। साथ ही इस कदम से शेल कंपनियों पर लगाम लगाने में भी आसानी होगी। कंपनी मामलों के मंत्रालय ने इस बारे में अधिसूचना जारी की है।
सरकार ने शेल कंपनियों पर नकेल कसने के इरादे से अब और सख्ती बढ़ाने का फैसला किया है। जिन कंपनियों में वास्तव में कोई काम नहीं होता है या कंपनियाँ जो एक ही पते को अपना रजिस्टर्ड ऑफिस बताती हैं, उन पर नजर रखने के लिए अब और सख्ती बढ़ाई जा रही है। इसलिए अब हर कंपनी को ऑनलाइन फॉर्म आईएनसी बाईस भरना होगा। इस फॉर्म को भरने के बाद कंपनियों की पारदर्शिता और बढ़ेगी।
अधिसूचना के मुताबिक 31 दिसंबर 2017 से पहले रजिस्टर्ड सभी कंपनियों को एक्टिव नाम का ई फॉर्म भरना होगा। इसके लिए 25 अप्रैल 2019 आखिरी तारीख तय की गई है। जो कंपनियां इस तारीख तक e-filing नहीं करेंगी उन पर दस हजार रुपए पेनल्टी और साथ में कुछ पाबंदियां भी लगेंगी। एक्टिव फॉर्म भरने से पहले 2017-18 का सालाना रिटर्न जमा कराना जरूरी होगा। अगर किसी कंपनी का रजिस्ट्रेशन खत्म हो गया है या खत्म होने की प्रक्रिया में है तो उसे एक्टिव फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है। कंपनी मामलों के मंत्रालय ने पिछले साल नए KYC नियम जारी किए थे। इससे करीब 33 लाख कंपनी डायरेक्टर प्रभावित हुए थे। नए नियमों में डायरेक्टरों के लिए अपना मोबाइल नंबर, ईमेल, पैन और आधार जैसी व्यक्तिगत जानकारियों की e-filing जरूरी कर दी गई है। 2017-18 में दो लाख छब्बीस हजार शेल कंपनियों का रजिस्ट्रेशन रद्द किया गया था। इन्होंने दो साल या इससे ज्यादा समय से रिटर्न जमा नहीं किया था। तीन साल तक सालाना रिटर्न जमा नहीं करने वाली कंपनियों के करीब तीन लाख डायरेक्टरों को भी अयोग्य करार कर दिया गया था। अब इस नए कदम के बाद तो उम्मीद की जा रही है कि शेल कंपनियों पर लगाम लगाने का सबसे बड़ा हथियार सरकारी एजेंसियों के पास आ गया है। ब्यूरो रिपोर्ट, आज तक।